स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं। म्यांमार में जो सेना की सरकार है उसके लिए अब करो या मरो की स्थिति आ गई है। जानेंगे म्यांमार में ऐसा क्या चल रहा है और ये भारत के लिए क्या खतरनाक हो सकता है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत आखिरकार जाल क्यों बिछा रहा है और बहुत ही ज्यादा रफ्तार के साथ। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। सबसे बड़ी गलती कर दी म्यांमार की जुंटा सरकार ने। भारत के पड़ोस म्यांमार में सब कुछ बढ़िया चल रहा था, लेकिन यहाँ पर तख्ता पलट करके सेना का शासन आया और सेना का शासन फिर विद्रोहियों से जूझने लगा। एक ऑपरेशन शुरू होता है 1027 और इस ऑपरेशन ने तो गजब ढा दिया। वैसे आरोप लगते हैं म्यांमार के एक और परम मित्र चाइना के ऊपर भी कि उसने यहाँ पर डबल गेम खेला। अब किसने डबल गेम खेला और किसने नहीं, सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है उस देश की अपनी सरकार की। यहाँ पर जनता द्वारा चुने गए सरकार को बदलना जुंटा को बहुत ज्यादा महंगा पड़ने लगा है। म्यांमार के जुंटा कहे जाने वाले सेना के शासक को लगातार विद्रोही गुटों के भीषण प्रतिरोध का सामना करना पड़ रहा है। स्क्रीन पर ये जितने सारे डॉट देख रहे हैं आप, ये वो इलाके हैं जहां सरकार यानी कि म्यांमार की सैन्य सरकार जूझ रही है यहाँ के विद्रोही गुटों के साथ। कई ऐसे महत्वपूर्ण शहर, कई ऐसे व्यापारिक मार्ग पे कंट्रोल खो चुका है सैन्य जुंटा। पहले से जंग से जूझ रहे म्यांमार में जो एक्सपर्ट कह रहे हैं कि 2024 में भी भयानक हालात रहने हैं और 2025 में भी बहुत ही गंभीर रूप से आकार लेती जा रही है। हाल के महीने में जो यहाँ के राज्य प्रशासन परिषद हैं, उनके सेना को बहुत ही बड़ा व्यापक हार मिला है। इसी बीच सीमा के बड़े हिस्से पर शक्तिशाली विद्रोही गुटों की सेना कंट्रोल कर चुकी है। एशिया टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले बरसात के मौसम में युद्ध और भी भयानक रूप ले लेगी, क्योंकि युद्ध फिर काफी तेजी से राजधानी की तरफ बढ़ेगी। सबसे खराब स्थिति में हत्या हो सकती है, जनसंख्या एक जगह से दूसरी जगह भाग सकती है। आपको बता दें, कहा जा रहा है कि ऐसे हालात हो सकते हैं जो 1970 के दशक के इंडो चीन युद्ध के बाद दक्षिण पूर्व एशिया में नहीं दिखाई दी गई थी। हाल ही में युद्ध के मैदान में सेना की हार का पैमाना और मनोबल पर इसका प्रभाव भी पड़ने वाला है। विद्रोही गुटों का ऑपरेशन 1027 एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक झटका था सैन्य सरकार के लिए। एक्सपर्ट ये मान रहे हैं कि इन सब का असर भारत के ऊपर भी पड़ने वाला है, क्योंकि यहाँ पर स्क्रीन पर एक खबर देख सकते हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि म्यांमार संग चाइना मिलकर अपनी सेना को भी उतार रहा है। वैसे तो चाइना के ऊपर ही आरोप लगते हैं कि यहाँ डबल गेम खेल रहा है, पर फिलहाल के लिए एक लाइव ड्रिल का एक लाइव ड्रिल का आयोजन किया गया है। बिजनेस टुडे की इस खबर को देख सकते हैं। बस एक चीज जरूर है कि भारत के पड़ोस में ये सब कुछ हो रहा है, भारत पर इसका असर तो होगा ही। भारत ने बॉर्डर सील करने का सोचा जरूर है, लेकिन अभी तक भारत न तो सील कर पाया है और न सील कर पाना बहुत जल्दी आसान होगा। पर हाँ, यहाँ पर बहुत मुश्किलें खड़ी होने वाली है। जो लोग म्यांमार से भागेंगे वो संभवतः भारत के अंदर प्रवेश करेंगे। भारत को अब यहाँ पर सजग रहने की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी। खैर, जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत भी एक बड़ा जाल बना रहा है और इस जाल को देखकर एक चीज समझ में आ रही है, भारत के पास एक काफी बड़ा प्लान भी है। भारत वैसे तेजी से अपने गोल्डन एरा की तरफ बढ़ रहा है। जी ट्वेंटी देशों में किसी भी देश की रफ्तार 2024 में उससे ज्यादा नहीं है, यानी इकोनॉमिक ग्रोथ के मामले में दुनिया की टॉप अर्थव्यवस्थाओं में भारत सबसे तेजी से दौड़ने वाला है। पिछली तीन तिमाही में भी उसने सात दशमलव आठ, सात दशमलव छह, आठ दशमलव चार प्रतिशत की ग्रोथ दर्ज की है। ग्रोथ के बाद गवर्नेंस भी दूसरा बड़ा फैक्टर है जो देश को तरक्की के रास्ते पर ले जाएगा। भारत में अभी राजनीतिक उठापटक के हालात नहीं है। पिछले कुछ सालों में देश ने हमेशा एक स्थिर सरकार चुनी है, जिसकी वजह से सरकार को फैसले लेने में मदद मिली है। वैसे आपको बता दें, भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर माइकल देवव्रत पात्र ने हाल ही में कहा था कि 2032 तक भारत दुनिया की दूसरी और 2050 तक सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता है। जो तीसरा फैक्टर है भारतीय अर्थव्यवस्था में जान फूंक रहा है, वो है इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च। सरकार ने पिछले कुछ सालों में इंफ्रास्ट्रक्चर पर जोर दिया है। किसी भी देश की प्रगति में इंफ्रास्ट्रक्चर बेहद अहम होता है। इस इंफ्रास्ट्रक्चर में सिर्फ सड़क, हाईवे, बंदरगाह ही नहीं, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर भी शामिल है। और यही चीज देखने को मिल भी रही है, जहां ग्लोबल एजेंसियां भारत के ग्रोथ को लेकर काफी अच्छा फीडबैक दे रही है, तो वहीं दूसरी तरफ भारत इन दिनों एक और काम कर रहा है और वो काम है इंटरनेशनल कॉरिडोर बनाने का काम। इनमें से कुछ कॉरिडोर पूर्व से पश्चिम तो कुछ उत्तर से दक्षिण की ओर जाते हैं। ये कॉरिडोर अटलांटिक को एशिया के माध्यम से हिंद महासागर से जोड़ने वाले हैं। भारत सरकार इन गलियारों के लिए कड़ी मेहनत कर रही है। आईमेक को जिसे ज्यादातर दुनिया मान रही थी नहीं चलने वाला है, यहाँ पर देखेंगे इसकी शुरुआत भी हो चुकी है और जेद्दा पोर्ट से जुड़ भी गया है भारत का मुंबई पोर्ट। इसके अलावे अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा, जिसे नॉर्थ साउथ कॉरिडोर के नाम से जानते हैं, वो भी जुड़ रहा है। साउथ ईस्ट एशिया यहाँ से भी जुड़ रहा है, तो वहीं चेन्नई से व्लादिवोस्तोक तक भी भारत कॉरिडोर पे काम कर रहा है। आपको बता दें, इस वक्त देखेंगे तो एक साथ भारत कई सारे कॉरिडोर पर काम कर रहा है। साल 2013 में चाइना बीआरआई लेकर आया, लेकिन नॉर्थ कॉरिडोर भारत ने 2000 में ही सोच लिया। रूस के रास्ते ईरान से होते हुए भारत तक व्यापार, भारत से फिर ईरान होते हुए रूस तक व्यापार, लेकिन ये इतना धीमा रहा, इस पर लोग आगे ही नहीं बढ़ रहे थे। पर वहीं चाइना ने जब 2013 में बीआरआई लाया, 10 साल में पानी की तरह पैसा बहाया। चीन का असली मकसद था देशों को कर्जा देना, सड़कों को फैला लेना और फिर कूटनीतिक दबाव बनाना। अब तो कई सारे ऐसे देश हैं जो चीन के इस बीआरआई से बाहर निकलना चाहते हैं, पर भारत क्या चाहता है? भारत चाहता है कि इतने कॉरिडोर बना दो कि कहीं से भी व्यापार में रुकावट ना आए, व्यापार एकदम शान से चले और दुनिया के हर इलाके में चले। हूती विद्रोहियों का डर न हो, स्वेज नहर की रुकावट का डर न हो, हर तरीके से भारत को यहाँ व्यापार करने से कोई रोक न पाए। यही वजह है कि भारत लंबे चौड़े तरीके से इस गलियारे पे काम कर रहा है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।